हेलो व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? Welcome to Neha's cooking and weight loss home remedies. जैसे कि आपको पता है कि नवरात्रास चल रहे हैं तो नवरात्रास के आपको बहुत बहुत शुभकामनाएँ। और आपको पता है कि मैं हर रोज़ आपके लिए एक नई रेसिपी लेकर आ रही हूँ, नवरात्रा स्पेशल रेसिपी। तो आज भी मैं आप सबके लिए नवरात्रा के पाँचवें दिन भी एक नई रेसिपीज़ लेकर आई हूँ। वो है नवरात्रा स्पेशल व्रत की चटनियाँ, different different kind of chutneys. क्योंकि अक्सर हम नवरात्रा पर फीका खाना खाकर बोर हो जाते हैं, इसलिए कुछ ट्विस्ट होना ज़रूरी है खाने में। तो मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ नवरात्रा स्पेशल चटनीज़। तो देखते हैं कि इसे में क्या क्या इंग्रेडिएंट चाहिए। लेकिन उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब बटन के आगे बेल आइकन का एक ऑप्शन दिया गया है, उसे प्रेस करना बिल्कुल ना भूलिए। इससे आपको मेरे सारे नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी।
तो फ्रेंड्स, मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ तीन तरह की चटनियाँ, अमचूर की चटनी, नारियल की चटनी और हरी धनिया की चटनी। अगर ये तीनों चटनी एक साथ मिल जाएँ व्रत में तो बात ही क्या है। तो चलिए इसे बनाना सीखते हैं कि ये कैसे बनती है, इसमें क्या-क्या इंग्रेडिएंट्स लगते हैं। तो सबसे पहले हरी चटनी बनाने के लिए हमें चाहिए हरा धनिया, साथ ही मैंने दो लाल मिर्च ली हैं, इसके साथ ही मैंने आधा कप कर्ड ली है। तो मैं ग्राइंडर जार में ऐड करूँगी हरा धनिया, साथ में लाल मिर्च। अगर आपके पास हरी मिर्च हो तो आप उसकी जगह स्किप करके हरी मिर्च डाल सकते हैं। मेरे पास यहाँ हरी मिर्च अवेलेबल नहीं थी तो मैं रेड मिर्च का यूज़ कर रही हूँ। इसके साथ ही मैं यूज़ करूँगी चार से पाँच चम्मच दही और इसे ग्राइंडर जार में ग्राइंड कर लूँगी। और साथ में मैं इसमें ऐड करूँगी आधा चम्मच नमक और थोड़ा सा भुना हुआ जीरा। अब इसे मैं ग्राइंडर जार में ग्राइंड कर रही हूँ। ये हमारी चटनी रेडी हो चुकी है। इसका कलर बहुत ही अच्छा आता है। इसे आप किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं। व्रत में चिल्ले बनाएं उसके साथ खा सकते हैं, व्रत की टिक्कियों के साथ खा सकते हैं। ये एक एवरग्रीन चटनी है जो बहुत ही अच्छी लगती है। और साथ ही में अब हम सेकंड चटनी स्टार्ट करते हैं, अमचूर की चटनी। उसके लिए लिया है मैंने पौना कटोरी अमचूर पाउडर। इसमें मैं ऐड करूँगी पानी और इसे अच्छे से मैं इसके लम्स ना रहें, इसको अच्छे से मिक्स करूँगी ताकि अमचूर पाउडर के बिल्कुल भी लम्स ना बने, ये अच्छे से पानी में घुल जाए। और इसमें एक कटोरी और पानी ऐड कर लूँगी। टोटल मैंने इसमें दो कटोरी पानी ऐड किया है।
इस बात का आप ध्यान रखें कि इसमें लम्स नहीं रहने चाहिए। अगर इसमें लम्स रह जाएँगे तो बाद में चटनी बनने के बाद उसमें मुँह में गांठें आएँगी, तो इसलिए इसे अच्छे से लम्स फ्री करना है, अच्छे से इसे इसमें मिक्स करना है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी भुना जीरा, थोड़ा सा नमक, आधा चम्मच नमक लिया है मैंने यहाँ पर। इसके साथ ही मैं इसमें ऐड करूँगी लाल मिर्च। इसके साथ ही मैं इसमें ऐड करूँगी थोड़ी सी काला नमक और थोड़ा सा पिसा हुआ धनिया। आप सब ये मसाले सब व्रत में खाते हैं तो इसे ऐड कीजिए, वरना धनिया आप स्किप कर सकते हैं। इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद मैंने एक कढ़ाई को गैस पे चढ़ा दिया है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी ये मिक्सचर और इसको बॉयल होने तक का वेट करूँगी। जब इसमें अच्छे से एक उबाल आ जाए तब मैं इसमें चीनी ऐड करूँगी। आप चीनी की जगह जैगरी पाउडर ले सकते हैं, गुड़ का पाउडर जो नेचुरल शुगर है उसे यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे चीनी यूज़ कर रही हूँ। यहाँ पे अच्छे से उबाल आ चुका है, ये थोड़ा सा गाढ़ा हो गया है, आप देख रहे हैं। और अब मैं इसमें ऐड करूँगी पिसी हुई चीनी आधा कप और इसे अच्छे से मिक्स कर दूँगी। ये खाने में बहुत अच्छी बनती है, बहुत खट्टी मीठी चटनी बनती है, किसी भी चीज़ के साथ आप खा सकते हैं, ये बहुत अच्छी लगती है। व्रत में आप इडली बनाएं उसके साथ खा सकते हैं, व्रत की साबूदाने की टिक्कियों के साथ इसे खा सकते हैं, ये बहुत टेस्टी लगती है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी थोड़े से सफ़ेद तिल के दाने, जिसे आप सिज़म सीड्स बोलते हैं, इसे ऐड कीजिए या फिर आप मगज़ भी ऐड कर सकते हैं इसमें, ये बहुत अच्छे लगते हैं। और अगर आपके पास तिल के दाने नहीं हैं तो ये ऑप्शनल है, आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। ये कोई मैंडेटरी नहीं है कि अपनी आपने इसे ऐड ही करना है। अब इसमें अच्छे से एक बॉयल आ गया है, हमारी चटनी गाढ़ी हो चुकी है। अब मैंने इसे एक बॉल में सर्व कर लिया। ये बहुत ही अच्छा कलर आया है इसका, आप देख सकते हैं, और बहुत ही खाने में टेस्टी बनती है। अब हम बनाएंगे तीसरी प्रकार की चटनी जो है नारियल की चटनी। उसके लिए लिया है मैंने आधा कटोरी नारियल पाउडर और आधा कटोरी रोस्टेड मूंगफली। साथ ही मैंने लिया है एक लाल मिर्च, थोड़ी सी अदरक और इसके साथ ही मैं ले रही हूँ यहाँ पे आधा कप कर्ड।
और यहाँ मैंने ग्राइंडर जार में इसको नारियल के पाउडर को ऐड कर दिया है। ये डेसिकेटेड नारियल पाउडर है। साथ ही मैंने मूंगफली को भी ऐड कर दिया है जो मैंने पहले से ही रोस्ट करके रखी हुई थी। इसके साथ ही अदरक का टुकड़ा, लाल मिर्च और कर्ड ऐड कर दी है। इसे मैं ग्राइंडर जार में अच्छे से ग्राइंड कर लूँगी। आप इसमें थोड़ा सा पानी भी ऐड कर दीजिए, क्योंकि नारियल की चटनी अक्सर गाढ़ी हो जाती है तो हमें इस चीज़ का ध्यान रखना है। इसमें थोड़ा सा क्वांटिटी पानी की ज़्यादा ही ऐड करें। साथ में मैं इसमें ऐड कर दूँगी आधा चम्मच नमक। इसे मैं ग्राइंडर जार में ग्राइंड कर लूँगी। आप देख सकते हैं कि इसका कलर कितना खूबसूरत आया है। ये बहुत टेस्टी बनती है खाने में। इडली के साथ तो ये बहुत ही अच्छी लगती है। आप व्रत का डोसा बनाइए, उसके साथ खाइए, ये बहुत अच्छा टेस्ट देती है। इसे मैं एक बॉल में ट्रांसफ़र कर रही हूँ। तो यहाँ पर हमारी तीसरे तरह की चटनी भी रेडी है, लेकिन अभी भी इसमें कुछ काम बाकी है। तो अब मैंने एक पैन लिया है, उसमें मैं ऐड करूँगी एक चम्मच तेल और साथ ही में मैं उसमें ऐड करूँगी मस्टर्ड सीड्स, राई के दाने और 10 से 12 करी पत्ता। जब तक नारियल की चटनी को मस्टर्ड सीड्स और करी पत्ता को छौंक ना लगे तो मज़ा ही नहीं आता। और इसके साथ ही मैं इसमें ऐड करूँगी एक लाल मिर्च और इसे अच्छे से तड़का कर जब इसके दाने फूटने लगें तब मैं इसे ऐड कर दूँगी हमारी चटनी के ऊपर। तो इसे गर्मा गर्म तड़के को मैं चटनी के ऊपर ऐड कर दूँगी। और ये रेडी है हमारी नारियल की चटनी। तो हमारी तीसरे तरह की चटनी भी बिल्कुल रेडी है। ये भी बहुत अच्छी लगती है खाने में। तो दोस्तों, आप भी अपने घर में ये ट्राई कीजिए और हमें बताइए कि ये आपको कैसी लगी। नारियल की चटनी अक्सर फ्रिज में रखने के बाद गाढ़ी हो जाती है, तो आप शुरू से ही इसे थोड़ा सा पतला बनाएं। तो ये हमारी तीनों चटनीज़ रेडी हैं बिल्कुल, हरी चटनी, नारियल की चटनी और आमचूर की चटनी। ये बहुत ही सुंदर हैं, देख रहे हैं, बहुत ही अच्छी लाजवाब चटनियाँ हैं। तो अगर दोस्तों आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो इसे घर में ज़रूर ट्राई करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो Navratraspecial चटनियों के साथ मैं अपनी वीडियो यहीं ख़त्म करती हूँ और मिलती हूँ अगली वीडियो में अगली Navratraspecial रेसिपी के साथ। धन्यवाद।